Welcome guys, आज हम देखने वाले हैं Bond Length और बॉन्ड एनर्जी के कंपैरिजन्स। लास्ट क्लास में हमने जिस तरीके से बॉन्ड एंगल के कंपैरिजन्स जाने थे उसमें कुछ स्टेप्स थी, टोटल फोर स्टेप्स थी हमारे पास, जिसमें सबसे पहले स्टेप में हम देखा करते थे हाइब्रिडाइजेशन। अगर हाइब्रिडाइजेशन सेम आ जाता था तो हम देखा करते थे lone pair on central atom, ठीक है। अगर ये भी सेम आ जाता था तो हम देखते थे electron negativity of central atom, और ये भी सेम आ जाए तो हम देखा करते थे electron negativity of surrounding atom. ये चारों स्टेप वन बाय वन हम कंपेयर करते थे। सबसे पहले हमेशा हाइब्रिडाइजेशन को आपको कंपेयर करना है, वो अगर सेम आ जाता है तो फिर लोन पेयर पे जाना होता है। Then इसी तरीके से अगर ये भी सेम आ जाए ये दोनों, तो हमें electron negativity of central atom, और लास्ट अगर वो भी सेम आ जाता है तीनों, तो सराउंडिंग एटम की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी देखनी होती है, जिससे हम बॉन्ड एंगल कंपेयर कर सकते हैं। I hope वो पूरा क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट आज है Bond Length, और इसके बाद हम देखेंगे बॉन्ड स्ट्रेंथ या बॉन्ड एनर्जी भी जिसे कहते हैं। तो जानते हैं इनके, इनको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स क्या-क्या हैं। देखिए Bond Length जो होती है आपके इलेक्ट्रॉन, अ, नेगेटिविटी के डिफरेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। नेक्स्ट ये बॉन्ड ऑर्डर में भी देख चुके थे हम, बॉन्ड ऑर्डर और Bond Length आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। पहले इन दोनों फैक्टर्स की बात कर लेते हैं। ये वाला ऑलरेडी डिस्कस्ड है, इसकी बात करते हैं। देखिए डेल्टा ई एन जितना ज़्यादा होता है, यानी उसमें आयनिक बॉन्ड उतना ही ज़्यादा होता है, ठीक है, और आयनिक बॉन्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। अगर स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होगी तो ओवरलैपिंग ज़्यादा होगी। ओवरलैपिंग ज़्यादा होने का क्या मतलब है, पास पास ज़्यादा आएँगे। पास पास ज़्यादा आने का मतलब क्या है, Bond Length कम हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से कंपेयर किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट्स आते हैं रेजोनेंस और बैक बॉन्डिंग। देखिए बैक बॉन्डिंग में हमने ऑलरेडी देख चुके हैं बैक बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट भी, कि इसमें भी जब लोन पेयर वैकेंट ऑर्बिटल को कोई एटम डोनेट करता है और बैक बॉन्डिंग बनाता है तो Bond Length क्या होती है, डिक्रीज होती है। रेजोनेंस में कैसा है इसका ज़रूर ध्यान से समझें आप रेजोनेंस के लिए। देखिए रेजोनेंस के लिए कैसे होगा, हम जानते हैं कि ये कॉन्जुगेशन में होता है, पाई सिग्मा फिर वापस पाई बॉन्ड जब होते हैं तो इस तरीके के कॉन्जुगेशन होते हैं, या फिर pi sigma cation, pi sigma anion, pi sigma lone pair, pi sigma free radical, इस टाइप के जो कॉन्जुगेशंस होते हैं वहाँ पे रेजोनेंस होता है। और जब कॉन्जुगेटेड आपके स्ट्रक्चर्स बनते हैं, जो हम, जिन्हें हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स बोलते हैं, तो जैसे इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना होता है तो हम ये पाई बॉन्ड इधर मूव करवा देते हैं। तो देखिए जैसे हमने इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अगर कुछ बनाया और यहाँ पे पाई बॉन्ड आया तो ये तो सिग्मा से पाई बन गया, ठीक है। जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएँगे तो ये पाई बॉन्ड अपने कॉन्जुगेशन से इधर आएगा डीलोकलाइज होके, ठीक है, ये कहीं और मूव कर जाएगा। जैसे मान लीजिए ये इस तरीके से है, तो यही आपका इस तरीके से भी हो सकता है, ठीक है, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ओके, तो अब देखिए सिग्मा बॉन्ड किसमें कन्वर्ट हुआ, पाई बॉन्ड में, और हम जानते हैं कि सिग्मा बॉन्ड की जो Bond Length होती है ज़्यादा होती है पाई बॉन्ड से। ठीक है, सिग्मा बॉन्ड की Bond Length ज़्यादा होती है कि कम होती है पाई बॉन्ड से? सिग्मा बॉन्ड की Bond Length ज़्यादा होती है पाई बॉन्ड से। ठीक है, समझ में आई ये बात। पाई बॉन्ड की Bond Length थोड़ी कम होती है क्योंकि इसमें आपके ओवरलैपिंग जो होती है वो पैरेलल ओवरलैपिंग होती है, और पैरेलल ओवरलैपिंग करने के लिए उन्हें थोड़ा करीब आना पड़ता है ऑर्बिटल्स को, जिसकी वजह से ओवरलैपिंग होती है और Bond Length थोड़ी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब देखिए ध्यान से, सिग्मा से पाई हुआ, यानी पहले Bond Length ज़्यादा थी, अभी Bond Length क्या हो चुकी है उसकी, कम हो चुकी है। ठीक है, इसीलिए कहते हैं रेजोनेंस में जो Bond Length होती है सिग्मा बॉन्ड की वो डिक्रीज होती है, पाई बॉन्ड की इंक्रीज होती है। ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि पाई किसमें चेंज हो जाता है, सिग्मा बॉन्ड में चेंज हो जाता है आपका। पाई किसमें चेंज हो जाता है, सिग्मा बॉन्ड में चेंज हो जाता है, उसकी वजह से। तो ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखें कि किसकी डिक्रीज होती है, सिग्मा बॉन्ड की डिक्रीज होती है Bond Length, ओके, रेजोनेंस की वजह से। तो देखिए किस किस की वजह से Bond Length डिक्रीज हो रही है हमारी, जब इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बढ़ जाए, जब बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाए, जब आपके रेजोनेंस हो रहा हो, और जब बैक बॉन्डिंग हो रही हो। तो ये चारों फैक्टर्स है Bond Length को अफेक्ट करने के लिए। अब देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स हमें कंपेयर करने के लिए जब आएँगे क्वेश्चंस तो कैसे होगा। देखिए ध्यान से, पहला एग्जाम्पल है ये वाला। इसमें देखें दो अलग-अलग एटम्स हैं, C N C N C N, लेकिन C N C N C N तीनों में है। मेन बात ये आ रही है यहाँ पे C N C N C N तीनों में आ रहे हैं, तो कंपैरिजन हम इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिफरेंस से नहीं कर पाएँगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिफरेंस तो, तो तीनों में सेम आएगा, क्योंकि एटम्स दोनों में से तीनों में सेम सेम है दोनों एटम्स। ठीक है, तो अब किससे करें, ध्यान से देखिए यहाँ पे एक सिग्मा, सिंगल बॉन्ड है, जबकि यहाँ डबल बॉन्ड है और यहाँ ट्रिपल बॉन्ड है आपका। ओके, तो सीधी सी बात है, अभी अभी बताया सिग्मा बॉन्ड की Bond Length ज़्यादा होती है डबल बॉन्ड से, और डबल बॉन्ड की Bond Length ज़्यादा होती है ट्रिपल बॉन्ड से। सीधा सा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि पैरेलल ओवरलैपिंग जब होती है तो ऑर्बिटल्स आपके कुछ इस तरीके से ओवरलैपिंग करते हैं आपस में झुक के। ठीक है, तो उन्हें करीब आना पड़ेगा इसके लिए, क्योंकि वो उससे ओवरलैपिंग के पहले तो कुछ इस तरीके से होंगे। ठीक है, जब इनमें ओवरलैपिंग होगी तो ये इस तरीके से झुकेंगे। क्लियर है ये बात? तो उसकी वजह से इन्हें पास पास आना पड़ेगा और Bond Length क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो Bond Length यहाँ पर किसकी सबसे ज़्यादा होगी, सिग्मा वाले की, फिर पाई वाले की, और लास्ट में आपके इसमें डबल पाई होता है, दो पाई बॉन्ड होते हैं ट्रिपल बॉन्ड में, तो उसकी वजह से इसकी Bond Length सबसे कम हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आते हैं। यहाँ पे देखिए जो दो दो एटम्स से आपके बॉन्ड बने हुए हैं, सबसे पहली बात तो सिंगल सिंगल बॉन्ड है तो इस बार बॉन्ड से कंपेयर नहीं कर पाएँगे। ठीक है, दूसरी बात यहाँ पे एटम्स डिफरेंट डिफरेंट है, देखिए तीनों में एटम्स डिफरेंट डिफरेंट है, और जब दो दो एटम्स सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हो तो हमें क्या किस पे जाना है, डेल्टा ई एन निकाल लेना है उनका। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिफरेंस अब कैसे देखेंगे, देखिए सी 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 तो कॉमन हो गया हमारा। अब रही बात इधर वाले सी एन और ओ की, तो इनमें इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कैसे देखेंगे? देखिए लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या होती है, लेफ्ट टू राइट जब हम जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी हमारी क्या होती है, इंक्रीज होती है, इसीलिए फ्लोरीन की आपके हाईएस्ट होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी। तो इधर वाले की इसकी हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी है, फिर इसकी है, फिर इसकी है, यानी डिफरेंस भी यहाँ सबसे ज़्यादा आएगा, फिर इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा, ठीक है। यानी यहाँ पे डेल्टा ई एन जीरो है, डेल्टा एन यहाँ पे कितना है, जीरो है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है डेल्टा एन, यहाँ पे और भी ज़्यादा है डेल्टा ई एन। वैल्यूज़ याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल इस तरीके से कंपैरिजन करके भी हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो डेल्टा एन जहाँ पे सबसे कम होगा Bond Length वहाँ पे सबसे ज़्यादा होगी, तो Bond Length यहाँ पे सबसे ज़्यादा सी सी की, फिर उसके बाद सी एन की, उसके बाद सी ओ की Bond Length आएगी। क्लियर है ये बात? फिर से रिपीट करूँ अगर तो देखिए ध्यान से, डेल्टा एन निकाल लेना है जब भी एटम्स डिफरेंट डिफरेंट हो, ठीक है। तो ये दोनों सेम एटम है तो डेल्टा एन इनका जीरो आ जाएगा। इसके बाद इनका डिफरेंस और इसका डिफरेंस का कंपैरिजन अगर करें तो ओ की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी एन से ज़्यादा होती है, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाते वक्त इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बढ़ती है, उसकी वजह से यहाँ पर इसका डेल्टा एन ज़्यादा आएगा और डेल्टा एन ज़्यादा आएगा तो Bond Length क्या आएगी, कम आएगी। ओके, सीधा से दो फैक्टर्स अभी तक देखें, बॉन्ड का नंबर बढ़ा तो भी हमारा Bond Length कम हुआ। और सी इसको एक और तरीके से भी देख सकते हैं। देखिए बॉन्ड ऑर्डर जब हमारा फर्स्ट वाले एग्जाम्पल की मैं बात कर रहा हूँ, इस वाले की, ऊपर वाले की, देखिए बॉन्ड ऑर्डर जब वन आता है तो हम जानते हैं कि वो वहाँ पे एक ही बॉन्ड होता है। बॉन्ड ऑर्डर जब टू आता है तो हम टू, टू बॉन्ड लेते हैं वहाँ, और तीन होता है तो बॉन्ड कितना लेते हैं हम, थ्री बॉन्ड लेते हैं वहाँ पे। क्लियर है ये चीज़, डिस्कस की थी।
तो देखिए यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट से क्लियर है सीधा कि बॉन्ड ऑर्डर यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है और यहाँ पे वन है, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ा तो Bond Length कम हुई, ठीक है। इसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज़्यादा तो इसकी Bond Length सबसे कम, क्लियर बात है। तो बॉन्ड ऑर्डर भी यहाँ पे लग रहा है और इसमें आपके डेल्टा ई एन लग रहा है, ठीक। जहाँ रेजोनेंस होगा वहाँ रेजोनेंस लगा देना है, जहाँ बैक बॉन्डिंग होगी वहाँ बैक बॉन्डिंग को भी कंसिडर करना है। जनरली बैक बॉन्डिंग वाले में गलती कर जाते हैं आप लोग। नेक्स्ट एक नोट है आपके लिए, सभी के लिए, जब दो सेकेंड पीरियड एलिमेंट्स जुड़े हुए हो आपस में, ठीक है, और उनके पास लोन पेयर हो, ओके, सेकेंड पीरियड एलिमेंट्स और जिनके पास लोन पेयर्स हो, वो जब बॉन्डेड हो तो उनके बीच में रिपल्शन काफ़ी होता है, क्योंकि देखिए एक तो लेफ्ट टू राइट आते आते साइज कम हो जाती है, ठीक है, साइज काफ़ी कम हो जाती है, ऊपर से इनके ऊपर अब लोन पेयर हो अगर इस तरीके से, तो इनके बीच में रिपल्शंस बढ़ेंगे, यहाँ पे रिपल्शंस बढ़ेंगे इनके बीच। तो हर एटम क्या चाहता है, रिपल्शन कम से कम हो। रिपल्शन मिनिमाइज़ करने का क्या तरीका है, देखिए जब दो आदमी आपस में लड़ रहे होते हैं, ठीक है, दो आदमी जब आपस में लड़ रहे होते हैं तो उनको लड़ाई को ख़त्म करने के लिए क्या किया जाता है, उनको दूर लेकर जाया जाता है, ठीक है, ताकि थोड़ा गुस्सा शांत हो, लड़ाई रुक जाए। बस यहाँ पे भी ऐसे ही कुछ है, लोन पेयर्स में जब रिपल्शन बढ़ता है तो ये Bond Length क्या कर लेते हैं अपनी इंक्रीज, ये थोड़े दूर दूर चले जाते हैं इस तरीके से, ताकि इनके बीच में जो रिपल्शन हो रहा था वो कम हो जाए थोड़ा। और रिपल्शन मिनिमाइज रहेगा तो जो मॉलिक्यूल होगा, जो कंपाउंड होगा, वो आपका स्टेबल रहेगा, ठीक। तो ये सेकंड पीरियड एलिमेंट्स में ही लगाना है। जैसे लाइक आपके सेकंड पीरियड एलिमेंट्स हो गए, एन हो गया, ओ हो गया, एफ हो गया, इनके पास लोन पेयर्स होते हैं, ठीक है। और जब एन एन बॉन्ड बन रहा हो या ओ ओ बॉन्ड बन रहा हो इस तरीके से, तो इनमें आपको ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है। तो यूजुअल से उनकी Bond Length ज़्यादा आएगी क्योंकि रिपल्शन मिनिमाइज़ करने के लिए वो खुद को थोड़ा दूर कर लेते हैं इसकी वजह से। क्लियर है बात? तो ध्यान रखिएगा जब भी ये आपके बॉन्ड हो इनके बीच, सेकंड पीरियड एलिमेंट्स के बीच, तो ध्यान रखिएगा कि लोन पेयर की वजह से, रिपल्शन की वजह से लोन पेयर के वो दूर चले जाते हैं, तो यूजुअल Bond Length से उनकी Bond Length थोड़ी सी ज़्यादा आती है। ओके, ये अगेन बॉन्ड स्ट्रेंथ में भी अप्लाई होगा कॉन्सेप्ट, तो ध्यान दीजिएगा थोड़ा इस पर। तो इसको अप्लाई करते हैं उस कंसेप्ट को जो हमने सीखा है। देखिए स्टेटमेंट आते हैं कभी-कभी कि एन एफ की जो Bond Length है एन एफ थ्री में, एन एफ थ्री आपका ये कंपाउंड है जिसमें जो एन एफ की Bond Length है, अब एन एफ की Bond Length तीन तीन है आपके यहाँ पे, तीनों की बात हो रही है, is higher than expected, जितनी होनी चाहिए उससे थोड़ी ज़्यादा होती है। क्यों होती है? देखिए दोनों सेकंड पीरियड एलिमेंट्स है, दोनों कैसे हैं, सेकंड पीरियड एलिमेंट्स है, ठीक है, सेकंड पीरियड एलिमेंट और दोनों के पास क्या है, लोन पेयर्स हैं। तो lone pair lone pair repulsion को मिनिमाइज करने के लिए ये थोड़े क्या हो जाते हैं, दूर दूर हो जाते हैं, तो उसकी वजह से जो एक्सपेक्टेड Bond Length होती है उससे थोड़ी सी ज़्यादा आती है एन एफ थ्री की Bond Length, ठीक है। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स कभी आए Bond Length के, तो जो चार फैक्टर पड़े हैं उसके अलावा वो नोट भी ध्यान रखें आप लोग सेकंड पीरियड एलिमेंट्स के लिए। ओके, एक और है, NO bond length in N S two O H is higher than expected. Again देखिए N S two O H का जब हम स्ट्रक्चर बनाएंगे तो एन सेंट्रल एटम रहेगा हमारा, एच इसके दो अगल बगल और O H as it is आपके ग्रुप लग जाएगा, एल्कोहल ग्रुप, ठीक है। अब देखिए इसके पास भी लोन पेयर, इसके पास भी lone pair, lone pair lone pair repulsion को मिनिमाइज करने के लिए ये थोड़ा दूर दूर जाएंगे, तो उसकी वजह से एनओ की जो Bond Length है वो हायर आएगी एक्सपेक्टेड से आपके। क्या रीज़न है? अगेन वही सेकेंड पीरियड एलिमेंट्स है, लोन पेयर है और आपस में बॉन्डेड है, तो उसकी वजह से रिपल्शन को मिनिमाइज करने के लिए वो दूर चले जाते हैं और Bond Length आपकी इंक्रीज हो जाती है। क्लियर? तो Bond Length के फंडे क्लियर हो गए। Bond Length के, अ, जनरल टोटल देखा जाए तो पांच फंडे हो गए एक तरह से। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी हो गया, ठीक है, दूसरा हो गया बॉन्ड ऑर्डर हो गया हमारा, तीसरा रेजोनेंस, चौथा आपके क्या हो गया इसमें, चौथे में बैक बॉन्डिंग, ठीक है, और लास्ट आपका आया था सेकंड पीरियड एलिमेंट्स के लोन पेयर, ठीक है। तो ये पांचों फैक्टर्स आपको कंसिडर करने होते हैं जब भी आप कोई क्वेश्चन कर रहे हो, ठीक है। कोई भी एक चूकोगे वहीं पे माइनस वन मिल जाएगा, ठीक है। इससे अच्छा है पूरा पढ़ें, सही से पढ़ें, सीख के कर, समझ के करें क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल है, compare O Bond Length in H two O two and F two O two, ठीक है। एच टू ओ टू और एफ टू ओ टू में किसकी Bond Length ज़्यादा है या किसकी कम है वो हमें देखना है। तो देखिए दोनों के स्ट्रक्चर बना देते हैं, दोनों के ओपन बुक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, इस तरीके से जैसे किताब खुली हुई रहती है हमारे और जो उनमें एंगल्स बनते हैं कुछ उसी तरीके से एंगल्स इनके बीच में होते हैं। अब देखिए कैसे कंपेयर करेंगे ओ Bond Length, ठीक है। ये वाली Bond Length हमें कंपेयर करनी है, ये वाली, ठीक है, दोनों के अंदर। अब कैसे कंपेयर करेंगे, देखिए लोन पेयर तो एज it is हैं दोनों के पास, पर यहाँ पे बात होगी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की। जहाँ ज़्यादा होगी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहाँ रिपल्शन भी ज़्यादा होंगे और रिपल्शन को मिनिमाइज़ करने के लिए वो दूर भी ज़्यादा जाएंगे, बहुत सीधी सी बात है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ ज़्यादा होगी, एफ आपके मोस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम है, यानी ये इलेक्ट्रॉन, ये जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करेगा एक तरह से इसके ऊपर, जबकि एच और ओ में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ओ की ज़्यादा होती है तो ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को और भी बढ़ा देगा। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी तो रिपल्शंस बढ़ जाएंगे और रिपल्शंस को मिनिमाइज़ करने के लिए इसकी Bond Length इसके कंपेयर में थोड़ी और ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है। तो Bond Length overall O Bond Length किसकी ज़्यादा आएगी, एच टू ओ टू की ज़्यादा आएगी। क्यों? क्योंकि ओ के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो बढ़ रही है इसके अंदर, जबकि इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो रही है तो रिपल्शंस भी कम होंगे, सीधी सी बात है। ओके, तो ये बात हुई Bond Length की। टोटल ओवरऑल पाँच पॉइंट्स क्लियर है। नेक्स्ट बॉन्ड एनर्जी की बात करते हैं।
देखिए बॉन्ड एनर्जी क्या होती है आप सभी जानते हैं। एक तरह से उल्टा चले तो बॉन्ड तोड़ने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो बॉन्ड एनर्जी, ठीक है। उल्टा चलें अगर डेफिनेशन से तो जल्दी समझ में आएगा, ठीक। तो बॉन्ड एनर्जी क्या होगी, हमें बॉन्ड तोड़ने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है, मतलब जितनी ज़्यादा बॉन्ड एनर्जी देनी पड़ेगी वो बॉन्ड उतना ही स्ट्रॉन्ग माना जाएगा, ठीक है। क्योंकि किसी को तोड़ने के लिए अगर कम एनर्जी देनी पड़ रही है यानी वो ऑलरेडी वीक था, अगर ज़्यादा देनी पड़ रही है यानी वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है आपका। तो bond strength, bond energy similar terms देखी जाएगी हमारे पास, ठीक है। तो बॉन्ड स्ट्रेंथ से भी क्वेश्चन आ सकता है, बॉन्ड एनर्जी के टर्म से भी क्वेश्चन आ सकता है आपका। तो देखते हैं इसको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स क्या क्या हैं। तीन फैक्टर्स हैं। अगेन डेल्टा एन ज़्यादा, वही जो मैंने बताया था, डेल्टा एन अगर ज़्यादा है तो यानी उसमें आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा है और हम जानते हैं आयनिक बॉन्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। तो बॉन्ड एनर्जी उनको तोड़ने के लिए भी हमें ज़्यादा देनी पड़ेगी, ठीक है। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन है डेल्टा ई एन में, ओके। अब देखिए बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा तो बॉन्ड एनर्जी भी बढ़ेगी और आपके bond energy size of atom के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अब इसको कैसे समझें कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कैसे है साइज ऑफ एटम के। देखिए साइज ऑफ एटम अगर छोटी होती है तो ओवरलैपिंग बहुत अच्छी होती है। साइज ऑफ एटम जितनी बढ़ जाती है ओवरलैपिंग उतनी अच्छी नहीं हो पाती उनमें, ठीक है, थोड़ी सी ही हो पाती है उनमें ओवरलैपिंग, उतनी अच्छे से नहीं होती जितनी छोटे एटम्स में होती है ओवरलैपिंग, क्लियर। तो यहाँ पर साइज ऑफ एटम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ा तो बॉन्ड एनर्जी बढ़ी। और एक तरह से देखें पिछले वाले जो फैक्टर थे Bond Length, Bond Length कम हुई तो बॉन्ड एनर्जी भी बढ़ी, बहुत सीधी सी बात है, ठीक है। क्योंकि Bond Length कम होगी यानी पास पास आ रहे हैं, पास पास आ रहे हैं तो अच्छी ओवरलैपिंग है, अच्छी ओवरलैपिंग है तो बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा है। और अगर Bond Length ज़्यादा है आपकी यानी वो दूर दूर है, ओवरलैपिंग अच्छी नहीं है, तो उनमें बॉन्ड एनर्जी भी क्या होगी, कम होगी, क्योंकि वो दूर दूर है ऑलरेडी तो आराम से टूट जाएंगे, ठीक है। अगर जितना अच्छी ओवरलैपिंग होगी उनको दूर करने के लिए हमें एनर्जी उतनी ही ज़्यादा देनी होगी, ओके। तो कभी Bond Length पूछा जाए और फिर बॉन्ड एनर्जी भी पूछ ले जाए, अगर पैराग्राफ में क्वेश्चन है तो एक का निकाल लो दूसरे का उल्टा कर दो, ओके, या बॉन्ड ऑर्डर से निकाल लो, सीधी सी बात है अगर बॉन्ड ऑर्डर अप्लाई हो रहा है तो, ओके। इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं हम। Compare bond energy H F, H C L, H B R और एच आई में आपको क्या करनी है, बॉन्ड एनर्जी को कंपेयर करना है। अब देखिए दो एटम्स है और दोनों अलग अलग हैं चारों के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हम डेल्टा ई एन लगा सकते हैं। और डेल्टा ई एन कैसे कंपेयर करेंगे, देखिए एच एच तो कॉमन है, तो सीधा सा जिसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा आएगी वहाँ डिफरेंस भी ज़्यादा आएगा। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होती है, एफ की होती है, ओके। तो यहाँ पे डेल्टा ई एन सबसे ज़्यादा होगा, यानी एच एफ की हमारे पास बॉन्ड एनर्जी भी ज़्यादा आएगी, उसके बाद एच सी एल की आएगी, उसके बाद एच बी आर की आएगी, ओके।
और नेक्स्ट आपके एच आई लास्ट में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी सबसे कम है। ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस का ऑर्डर है, ध्यान रहे डिफरेंस देखना होता है, ना कि सिर्फ इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी देखनी होती है। ओके, डिफरेंस देखना होता है इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का। तो इसका देखिए इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का जो ऑर्डर है वही आपका क्या होगा, बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर होगा। ठीक है, तो ये बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर भी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी के डिफरेंस के ऑर्डर के जैसा ही आ जाएगा। क्लियर है। और देखते हैं एग्जाम्पल। अब देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कॉन्सेप्ट नहीं लग पाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस क्या आएगा यहाँ पे, जीरो आएगा, क्योंकि सिमिलर एटम्स हैं। ओके, तो दूसरा हम जाते हैं किस पे जाएंगे, साइज पे जाते हैं। ठीक है, साइज पे जाएंगे तो देखें यहाँ पे किस तरीके से ये क्वेश्चन होगा। तो इसमें इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा एन सभी में क्या आएगा हमारे पास, जीरो निकल के आ जाएगा। ठीक है, ओके, तो अब क्या क्या उसका कॉन्सेप्ट लगाएं, साइज का कॉन्सेप्ट लगा के अप्लाई करके देखते हैं। देखें तो देखिए यहाँ पे सिलिकॉन, फॉस्फोरस, सल्फर और क्लोरीन आपके थर्ड पीरियड के एलिमेंट है, और आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं। लेफ्ट टू राइट जब जाते हैं हम लोग, लेफ्ट टू राइट जब मूव करते हैं तो साइज क्या होती है हमारी, डिक्रीज होती है। ठीक है, साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है। बाकी तीनों फैक्टर्स इंक्रीज होते हैं, आयनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी। ठीक है, अब देखिए सिलिकॉन, सिलिकॉन, फॉस्फोरस, फॉस्फोरस, इसमें साइज कंपेयर कर लेते हैं पहले। साइज किसकी सबसे ज़्यादा है, एस आई एस आई की सबसे ज़्यादा है, फिर पी पी की, फिर एस एस की और फिर सी एल की।
साइज का ये ऑर्डर है, तो साइज का ऑर्डर और बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर कैसा आता है, अपोजिट आता है। साइज बढ़ती है तो बॉन्ड एनर्जी घटती है, साइज बढ़ती है तो बॉन्ड एनर्जी घटती है, ठीक है। अपोजिट ऑर्डर आता है साइज और बॉन्ड एनर्जी का, क्योंकि ओवरलैपिंग उसमें फैक्टर है। साइज ज़्यादा होगी तो ओवरलैपिंग कम हो पाएगी, कम ओवरलैपिंग हो पाएगी तो बॉन्ड स्ट्रेंथ उसकी कम होगी, सीधी सी बात है। यानी जिसकी साइज छोटी उसकी बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा। ओके, तो बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर क्या मिल गया हमें, ये वाला। क्लियर है ये बात सभी को? डेल्टा एन नहीं लग पाया क्योंकि सिमिलर आइटम्स हैं तो हमने साइज देखा। ओके, बॉन्ड ऑर्डर भी नहीं लग पाता जनरली, यहाँ पर लगाने लगाने जाओगे तो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि फिफ्टीन और फिफ्टीन थर्टी इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा फील करना पड़ेगा फिर तुम्हें, ठीक है। तो उतना ज़्यादा नहीं जाना है हमें, बॉन्ड एनर्जी से निकाल लेना है साइज को देखते हुए, ठीक है। Next compare bond energy again. अब देखिए यहाँ पे जैसे आपको सेकंड पीरियड एलिमेंट्स दिखते हैं लोन पेयर के साथ, तो थोड़ा ध्यान रखें वहाँ पर जो नोट बताया था आपको कि लोन पेयर जब होते हैं वो भी सेकंड पीरियड एलिमेंट्स पे, ठीक है, लोन पेयर्स, तो वहाँ पे क्या होता है, Bond Length जो होती है आपकी वो थोड़ी ज़्यादा आ जाती है एक्सपेक्टेड से। तो यहाँ पर देखें आप, ये जो फ्लोरीन फ्लोरीन है, वैसे तो अगर हम साइज पे जाएं, अगर देखिए क्यों अगेन क्योंकि डेल्टा एन तो सभी में जीरो आएगा, सिमिलर सिमिलर एटम्स हैं इसलिए, तो साइज पे अगर जाएं तो ये सबसे छोटी साइज का है, सबसे छोटी साइज है तो इसमें बॉन्ड एनर्जी सबसे अच्छी होनी चाहिए थी, लेकिन सेकेंड पीरियड एलिमेंट है, रिपल्शन ज़्यादा होगा क्योंकि तीन तीन लोन पेयर्स लेके बैठे हुए हैं, तो रिपल्शन बहुत ज़्यादा होगा, तो इनकी Bond Length भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ये तो बहुत दूर चले जाएंगे रिपल्शन मिनिमाइज़ करने के लिए। दूर ये भी जाएंगे पर इसके पास तीन तीन लोन पेयर है, इसके पास दो दो लोन पेयर है, तो ये थोड़े कम दूर जाएंगे उसके कंपेयर में। ये और भी कम दूर जाएंगे क्योंकि इसके पास एक एक लोन पेयर है, ठीक है, इसके पास एक एक लोन पेयर है, और ये जैसा है वैसे ही रहेगा क्योंकि कोई लोन पेयर नहीं है, तो जैसे नॉर्मल इसकी Bond Length होती है वही रहेगी। तो यहाँ पर दूर ज़्यादा कौन हो गया आपका, एफ एफ वाला, तो बॉन्ड एनर्जी तो इसकी क्या आ जाएगी, कम आ जाएगी। और सबसे कम दूर कौन हुआ है, सी सी वाला, तो इसकी बॉन्ड एनर्जी क्या आ जाएगी, ज़्यादा आ जाएगी। तो लगता ये है पहले अटेम्प्ट में, पहली नज़र में, लेकिन एक्चुअल अगर वो नोट आपको ध्यान रहता है तो आप गलत नहीं करके आएंगे उस क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये था बॉन्ड एनर्जी का कॉन्सेप्ट हमारा, जो कि एक तरह से देखें तो Bond Length का उल्टा ही है। जो Bond Length के फैक्टर्स थे उसी के उल्टे फैक्टर्स किस में है, बॉन्ड एनर्जी में है, ठीक है। अगर मैं समराइज़ करूँ इनको तो देखिए बॉन्ड एनर्जी कब बढ़ती है, जब डेल्टा ई एन बढ़ता है हमारा, ओके, जब बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता है हमारा, ओके, और साइज हमारी कम जब होती है, ठीक है, तब तब बॉन्ड एनर्जी बढ़ती है, और जब जब बॉन्ड एनर्जी बढ़ेगी Bond Length क्या होगी, कम हो जाएगी आपकी। क्लियर है बात? तो ये था concept bond angle, Bond Length and bond energy का, तीनों का। अब सिर्फ और सिर्फ इस चैप्टर में जो बचता है हमारे पास वो है डाइपोल। ओके, डाइपोल कंपेयर करने के जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस चैप्टर में बाकी रहते हैं। बाकी ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट हम क्लियर, क्लियरली समझ चुके हैं। और भी जो कुछ थोड़े एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट बचते हैं वो मैं क्वेश्चंस के थ्रू आपको प्रैक्टिस करवा दूंगा। ओके, तो ये है बेसिक आपका Chemical Bonding, जिसके सारे फैक्टर्स हम एक एक करके अच्छे से देख चुके हैं। प्रॉपर रिवीजन करें, क्योंकि डाइपोल मोमेंट का लेक्चर जैसे ही होगा फिर आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस में डालूंगा लेक्चर के अंदर, तो वो, वो तभी समझ में आएंगे जब आपको पिछले सारे कॉन्सेप्ट्स पता होंगे। ठीक है, तो अच्छे से क्लियर कर लें, कोई कॉन्सेप्ट में डाउट हो तो पूछ लें मैं। Thank you.